नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र और फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का Stock Analyser चैनल पे। दोस्तों, हम आज के इस वीडियो में बाटा इंडिया और Intellect Design एरिना इन दोनों शेयर के ऊपर डिटेल में एनालिसिस करेंगे। दोस्तों, बाटा इंडिया के ऊपर एक बहुत ही बढ़िया तरीके से डब्लू पैटर्न पे ब्रेकआउट देखने को मिला था शुक्रवार के दिन को, और ये ब्रेकआउट कंटिन्यूअस ऊपर जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है। इसके ऊपर डिटेल में एनालिसिस करेंगे और Intellect Design एरिना भी एक ब्रेकआउट देने वाला है, उसके ऊपर भी डिटेल में एनालिसिस करेंगे। कहाँ पे आप यहाँ पे एक पॉसिबल एंट्री ले सकते हो और यहाँ से एक अच्छा खासा गेन आप कैसे कमा सकते हो उसके ऊपर डिटेल में बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ऐसे वीडियोस आपको इसी तरीके से इसी चैनल पे आगे भी मिलती रहेगी। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये बाटा इंडिया का चार्ट है और यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले कुछ दिनों से कितना बढ़िया यहाँ पे ग्रीन कैंडल्स बना हुआ है, यानी कि बहुत बढ़िया यहाँ पे वॉल्यूम बना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक अभी इस वक्त एक रेजिस्टेंस के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हो एक डब्लू पैटर्न बना है और यहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए मैं आपको डिटेल में ये चीज़ एनालिसिस करके बताता हूँ। दोस्तों, अगर आप पिछले कुछ महीनों से देखोगे तो बाटा का चार्ट कुछ ऐसा दिखता है, यानी कि ये ऊपर जाता है फिर नीचे आता है फिर ऊपर जाता है, यानी कि 1800 से 2200 के ये ट्रेडिंग रेंज में घूम रहा है। और नीचे आप देख सकते हो ये अठारह का 1800 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से ये बार-बार ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा था, लेकिन नीचे यहाँ पे सपोर्ट नहीं मिला, उसी कारण से ये ब्रेकआउट नहीं दे पाया। फिर से ये नीचे आया सेलिंग के प्रेशर की वजह से और यहाँ पे एक 1920 के आसपास सपोर्ट लेके फिर ये ऊपर गया। और अभी ये यहाँ पे एक बुलिश कैंडल की आप देख सकते हो, यहाँ पे एक बुलिश कैंडल बना हुआ है और नीचे इस बार वॉल्यूम है। इसीलिए मुझे ऐसा लग रहा है ये जो रेंज अभी ये अभी ट्रेड कर रहा है ये दो हज़ार सत्तर बहत्तर के आसपास, 2080 के आसपास इसका एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट है। ये जो रेंज आप देख रहे हो ये इसका रेजिस्टेंस जब टूटेगा, मुझे ऐसा लग रहा है ये आराम से 2200 के आसपास चला जाएगा। इसका जो प्रीवियस 52 वीक्स का हाई है ये इस बार तोड़ने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हो नीचे बहुत बढ़िया वॉल्यूम कैंडल बना हुआ है डेली बेसिस पे। अगर आप इसको 5 मिनट या फिर 10 मिनट के टाइम फ्रेम में देखोगे तो और यहाँ पे बुलिश कैंडल आपको देखने को मिलेगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप यहाँ पे एक एंट्री लेते हो 2080 के ऊपर तो यहाँ से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत ही फेवरेबल है। 2200 के आसपास आपको यहाँ पे एक टारगेट मिल सकता है और नीचे में आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो 2000 के आसपास। और जो लोग पहले से ही बाटा में इन्वेस्ट करके बैठे या फिर लॉन्ग पोजीशंस बना के रखे हैं वो अपने पोजीशंस को आराम से होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि देखिए अच्छा खासा यहाँ पे एक रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा है। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई है। तो चलिए अब बात करते हैं Intellect Design एरिना के ऊपर।
दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये Intellect Design एरिना का चार्ट है और यहाँ पे आप देख सकते हो डेली टाइम फ्रेम पे पिछले कुछ महीनों से ये इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, यानी कि रेंज बाउंड ट्रेड हो रहा है। मई महीने से अगर आप देखोगे तो ये 600 के लेवल को ब्रेक किया था, यानी कि इस रेजिस्टेंस को तोड़ा था और ऊपर जाता था 720 के आसपास एक रेजिस्टेंस है, वहाँ पे नीचे आता, फिर ये ऊपर जा रहा था, फिर यहाँ पे एक 800 के आसपास रेजिस्टेंस है, उसको एक बार तोड़ा था, फिर यहाँ पे नीचे आया। ऐसे करते करते ये जो 600 से 800 के बीच में एक ट्रेडिंग रेंज है, इसके बीच में ये मई महीने से 2021 के मई महीने से 2022 के जनवरी तक ये ऐसा ही चल रहा है। और अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों में ये यहाँ पे एक अच्छा खासा मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रहा है। नीचे आप देखोगे सपोर्ट भी मिल रहा है, बहुत बढ़िया यहाँ पे एक वॉल्यूम भी बना हुआ है। और ऊपर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक 680 के आसपास यहाँ पे एक सपोर्ट लेके ये 720 का ये रेजिस्टेंस तोड़ा है और ये अभी आसपास है छः सात सौ साठ के आसपास। और आप देख सकते हो शुक्रवार के दिन ये 780 के आसपास चला गया था। और अगर आप देखोगे तो ये एक मल्टी ईयर रेजिस्टेंस है 800 के आसपास का। अगर ये 800 के आसपास का रेजिस्टेंस को ये तोड़ता है, मुझे ऐसा लग रहा है ये तोड़ेगा क्योंकि नीचे आप देख सकते हो वॉल्यूम का सपोर्ट बना हुआ है। तो अगर ये अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ 800 के लेवल को तोड़ता है तो 880 के आसपास इसका फिर से रेजिस्टेंस एरिया है, यानी कि 800 से 880 तक 80 रुपए के आसपास आपको यहाँ से एक गेन मिल सकता है अगर आप 800 के ऊपर अच्छा खासा यहाँ पे एक एंट्री ले सकते हो। तो दोस्तों अगर आप पहले से ही इस शेयर में एंट्री लेके बैठे हो तो मैं आपको एक ही बात रिकमेंड करूँगा, नीचे स्टॉप लॉस लगाइए 720 के आसपास का और ऊपर में आपको जो टारगेट मिलेगा वो 800 के आसपास है। अगर ये 800 का टारगेट को तोड़ता है वॉल्यूम के साथ तो आप यहाँ पे अच्छा खासा एक रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं 880 का। और अगर ये नीचे आ जाता है तो 720 के आसपास आप यहाँ पे बेच के निकल सकते हो, यहाँ पे एक स्टॉप लॉस लगाना। और अगर आप मुझसे पूछोगे अभी कि सर यहाँ पे हम फ्रेश एंट्री ले सकते हैं या फिर नहीं, तो देखिए मैं आपको एक ही बात रिकमेंड करूँगा कि अगर आप यहाँ से एक एंट्री लेते हो तो आपको गेन मिलेगा सिर्फ ये चालीस रुपये के आसपास। 760 के अगर आसपास आप एंट्री लेते हो तो 800 के आसपास एक रेजिस्टेंस है, 40 के आसपास आपको यहाँ से एक रिवार्ड मिल सकता है और नीचे आपको स्टॉप लॉस होगा 720 के आसपास का। लेकिन अगर आप इसको अभी अपने वॉच लिस्ट में रखते हो और फ्रेश एंट्री लेते हो 800 के आसपास तो यहाँ से एक रिस्क रिवार्ड रेशियो फेवरेबल आएगा, यानी कि 880 तक, यानी कि 80 रुपये पर शेयर का आपका एक यहाँ से टारगेट बन सकता है। तो इसीलिए मैं आपको कहूँगा फ्रेश एंट्री मत लीजिए। अगर आप पहले से ही इसमें लॉन्ग पोजीशंस बना के बैठे हो या फिर इन्वेस्ट करके बैठे हो तो यहाँ पे एक अच्छा खासा गेन आपको मिल सकता है, आप होल्ड करके बैठ जाइए। लेकिन अगर आपको फ्रेश एंट्री लेना है तो 800 के ऊपर ही लेना। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगे हो। तो दोस्तों यहीं पे ख़त्म करते हैं हमारा आज का वीडियो को, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.